Friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में हम यहां पर बात करेंगे B'Entrance Exam के 2019 के पेपर की। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताइएगा। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। देखिए 2019 में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। मातृ देवी की पूजा किस सभ्यता से संबंधित थी? आर्य सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, भूमध्य सागरीय सभ्यता या फिर उत्तर वैदिक सभ्यता? बताइए क्या होगा आंसर। सी हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता। नेक्स्ट है राज, राजस्थान के माउंट आबू में स्थित जो दिलवाड़ा मंदिर है, जैन मंदिर, दिलवाड़ा का जैन मंदिर किस धर्म के अनुयायियों के द्वारा निर्मित किया गया? बौद्ध गीतों द्वारा, जैनियों द्वारा, हिंदुओं द्वारा या फिर सिखों द्वारा? इजीली आप बता सकते हैं जैन मंदिर है, जैनियों द्वारा ये बनाया गया है। ठीक है, गीत गोविंद किसकी कृति है? जयदेव, कल्हण, कालिदास या फिर राजा राव? किसकी है? जयदेव की। नेक्स्ट है, शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ? सोलह सौ सत्ताईस, सोलह सौ चौहत्तर, सोलह सौ अस्सी या सोलह सौ सत्तर? क्या हो जाएगा? सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट है, अकाल तख्त का निर्माणकर्ता इनमें से कौन सिख गुरु थे? गुरु रामदास, गुरु तेग बहादुर, गुरु हरगोबिंद या फिर गुरु नानक? क्या हो जाएगा? अकाल तख्त का निर्माण किया था गुरु हरगोबिंद जी ने। नेक्स्ट है, भारत में समुद्री मार्ग की खोज किसने की? Vasco da Gama, Columbus, Magellan या फिर हेनरी दी नेविगेटर? इसकी खोज की थी वास्को में वास्को डी वास्को डी गामा ने। ठीक है, भारत में पहली अंग्रेजी व्यापारिक कंपनी कहाँ खोली गई? बंबई, सूरत, सूतानाती या फिर मद्रास? ये खोली गई थी सूरत के अंदर। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, बेगम हजरत महल अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में किस स्थान से संबंधित रही? लखनऊ, कानपुर, बनारस या फिर इलाहाबाद? क्या हो जाएगा? ए, बेगम हजरत महल लखनऊ से इन्होंने क्रांति की थी। बाकी जगह से जैसे कानपुर टाट्या टोपे थे, ठीक है, यहाँ पे बनारस, इलाहाबाद, इन सबसे, इन सब पर कौन थे? यहाँ पे पुरुष थे, ठीक है। तो और कानपुर को रिवोल्यूशनरी कैपिटल भी कहा जाता है, तो याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि रिवोल्यूशनरी कैपिटल कौन सी थी, तो वो कानपुर थी। और इन सबसे पुरुषों ने क्रांति की थी, महिला ने की थी लखनऊ से, जो थी एक थी बेगम हजरत महल, दूसरी महिला थी हमारी रानी लक्ष्मीबाई जिन्होंने झांसी से की थी, ठीक है। नेक्स्ट है गांधी जी के द्वारा क्रियान्वित प्रथम सत्याग्रह जो नील किसानों से संबंधित रहा, किससे जुड़ा हुआ था? चंपारण, चौरा चौरी, बारदोली या फिर साबरमती। देखो नी, नील किसानों से संबंधित जो इनका सत्याग्रह था वो था इनका चंपारण, जो कि इनका प्रथम सत्याग्रह भी था, ठीक है। पहला इनका सत्याग्रह आंदोलन था चंपारण। नेक्स्ट है समाचार पत्र जो केसरी है उसका संपादन किसने किया? जी के गोखले, बीजी तिलक, सरदार पटेल या फिर राजा राममोहन राय। बी हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बीजी तिलक द्वारा। नेक्स्ट है दांडी डांडी यात्रा की शुरुआत महात्मा गांधी ने कहाँ से की थी? डांडी से, पोरबंदर से, अहमदाबाद या फिर साबरमती आश्रम से। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा साबरमती आश्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सौर मंडल का कौन सा ग्रह आकार में पृथ्वी के समान है? बुध, मंगल, शुक्र या बृहस्पति। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा शुक्र। टुंड्रा है, टुंड्रा क्या है? पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय वन, शीत मरुस्थल या फिर गर्म मरुस्थल। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा शीत मरुस्थल। नेक्स्ट है वायुमंडल की सबसे निचली परत को क्या कहा जाता है? समताप मंडल, तापमंडल, क्षोभ मंडल या मध्यमंडल। सी हो जाएगा, ये कहा जाता है क्षोभ मंडल को। इन सारी परत को आप पढ़ना चाहते हैं तो ट्वेंटी डे सीरीज देखिएगा, हमने वहां पर इनको अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो आपको पता चल जाएगा कौन सी परत कब आती है और उन परत का क्या पर्पस है, ठीक है। नेक्स्ट है भारत का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? दक्कन का पठार, छोटा नागपुर का पठार, लद्दाख का पठार या फिर बघेलखंड का पठार। सबसे ऊंचे पठार की बात की गई है तो वो है हमारा लद्दाख का पठार। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? कावेरी, नर्मदा, कृष्णा या गोदावरी।
देखिए प्रायद्वीपीय भारत की बात करें तो वहाँ पे सबसे लंबी नदी है हमारी गोदावरी। नेक्स्ट है पश्चिमी घाट के उत्तरी भाग को किस नाम से जाना जाता है? कोरोमंडल तट, मालाबार तट, कोंकण तट या फिर उत्तरी सरकार। सी हो जाएगा कोंकण तट। नेक्स्ट है वह प्रोग्राम जो किसी व्यक्ति द्वारा पढ़ा जा सके उसे क्या कहते हैं? Program code, human code, source code या फिर सिस्टम कोड। बी हो जाएगा यहाँ पे ह्यूमन कोड। ह्यूमन कोड को एक व्यक्ति द्वारा पढ़ा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत की निम्न कृषि उत्पादकता के लिए उत्तरदायी नहीं है? ऑप्शन वन है सहकारी कृषि, आवश्यक आदतों की उपलब्धता, भूमि के उपभोग उपयोग और उसकी अधिकारिता या फिर कमजोरी वित्त व्यवस्था और विपणन। बताइए। देखिए कृषि उत्पादकता के लिए उत्तरदायी की बात करें तो वो है ए, सहकारी कृषि इसके लिए उत्तरदायी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट से संबंधित है? न्हावा शेवा, मार्मागोवा, तूतीकोरिन या फिर कोची। पश्चिमी तट की बात की गई है। सी हो जाएगा टूटीकोरिन, क्योंकि ये कहाँ पर आता है? दक्षिणी तट का है, यानी कि साउदर्न मोस्ट पार्ट भी बोलते हैं, साउदर्न मोस्ट है ये हमारा टूटीकोरिन, ठीक है। नेक्स्ट है दिल्ली में सर्दियों के समय वर्षा होती है, दक्षिण पश्चिमी मानसून, उत्तर पूर्व मानसून, संवहनीय वर्षा या फिर पश्चिमी विक्षोभ। बताइए कौन सी बारिश होती है? सर्दियों में जो बारिश होती है वो होती है पश्चिमी विक्षोभ की। नेक्स्ट है सामूहिक उपभोग का अर्थ है क्या? घरेलू खपत, वैयक्तिक खपत, स्व खपत या फिर देश के नागरिकों द्वारा की गई खपत। क्या हो जाएगा आंसर? ए, घरेलू खपत। नेक्स्ट है राष्ट्रीय आय को और किस नाम से जानते हैं? जीएनपी माइनस साधन लागत, जीएनपी माइनस बाजार कीमत पर, जीएनपी साधन लागत पर या फिर एनएनपी बाजार कीमत पर।
क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, एनएनपी साधन लागत पर। नेक्स्ट है, भारत में राज्यों के लिए राजस्व का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से क्या है? बिक्री कर, उत्पाद शुल्क, आयकर या फिर कंपनी कर। क्या हो जाएगा? बिक्री कर, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, निम्न में से किस वर्ष भारत जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? 2019, 2020, 2021 या 2022? कब करेगा मेजबानी? 2022 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। अब आपको बताना है इनमें से कौन सी वैकल्पिक मुद्रा का उदाहरण है? करेंसी नोट, सिक्के, चेक या बॉन्ड। वैकल्पिक मुद्रा आप इजीली बता सकते हैं, यहाँ पर चेक हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में वास्तविक विकास दर लक्षित विकास दर से कम थी? आठवीं पंचवर्षीय योजना, चौथी पंचवर्षीय योजना, पांचवी पंचवर्षीय योजना या सातवीं पंचवर्षीय योजना? क्या होगा? बी हो जाएगा, चौथी पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट है, संविधान किस तिथि को पूर्णतः बनकर तैयार हुआ? 26 जनवरी 1950, 26 दिसंबर 1947, 26 नवंबर उन्नीस सौ, अ, यहाँ पे 1949 या फिर 30 नवंबर 1950। क्या होगा? 26 नवंबर 1969 में, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में राजनीतिक शक्ति का प्रमुख स्रोत क्या है? भारत की जनता, हमारा संविधान, संसद या संसद और राज्य की विधिकाएं। क्या हो जाएगा? ए, हमारी भारत की जनता। नेक्स्ट है, शिक्षा सबसे, अ, शब्द किससे संबंधित है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या फिर अवशिष्ट विषय। क्या हो जाएगा? सी, समवर्ती यानी कि कॉन्करेंट लिस्ट। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के मौलिक अधिकार विशेष रूप से प्रतिबंधित हो सकते हैं? अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 25 या अनुच्छेद 33।
देखिए मौलिक अधिकार प्रतिबंधित की यहाँ पे बात की जा रही है तो वो है हमारे यहाँ पे अनुच्छेद तैतीस के, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है, संपत्ति का अधिकार वर्तमान परिस्थिति क्या है? वैधानिक, मानव अधिकार, मौलिक अधिकार या प्राकृतिक? देखिए पहले संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार था, अब इसको हटा दिया गया। अब बताइए अब कौन सा अधिकार बनाया गया था? क्या हो जाएगा? इसको वैधानिक अधिकार बना दिया गया। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के अंतर्गत नीति निर्देशक सिद्धांत का मुख्य उद्देश्य क्या है? लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना, धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना, कार्यपालिका के मन मनमाने कार्य की जांच करना या फिर राज्य द्वारा विकास के लिए अवसर उपलब्ध कराना। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के निर्वाचन में विजयी उम्मीदवार के लिए प्राप्त करना आवश्यक है क्या? कुल मतदान का बहुमत प्राप्त हो, कुल हुए मतदान का छियासठ प्रतिशत, कुल कराए मतदान का पचास परसेंट या फिर कुल कराए गए मतदान का पचास परसेंट से अधिक और कुल मतों का बहुमत। बताइए क्या हो जाएगा? डी, जो भी उन्होंने मतदान कराए हैं उसका पचास परसेंट से अधिक होना चाहिए और कुल मतों का बहुमत, ठीक है। अब बताइए गुट निरपेक्षता से क्या तात्पर्य है? अपनी नीति को चुनना, शक्ति पुंजों से तटस्थता, विश्व में शांति एवं एकरूपता लाना या फिर तृतीय विश्व की शांति शक्ति होना। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, शक्ति पुंजों से तटस्थता, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, भारत राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना? 1945, 1947, 1950 या उन्नीस सौ चौवन? क्या होगा? ए हो जाएगा वर्ष 1945 में। अब बताइए जो विश्व व्यापार संगठन है उसका मुख्य उद्देश्य क्या है?
क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा विश्व व्यापार की मात्रा में वृद्धि करना और प्रतिबंधों की समाप्ति करना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार खेल क्षेत्र में प्रशिक्षण के लिए लिया जाता है? प्रशिक्षण की बात की जा रही है तो बी हो जाएगा द्रोणाचार्य पुरस्कार। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र का नोबेल किसे दिया जाना, नोबेल किसके द्वारा दिया जाना आरंभ हुआ? Alfred Nobel, Swedish central bank, Nobel committee या फिर विश्व बैंक। क्या हो जाएगा? B, Swedish central bank. Spell on the tiger पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? सी हो जाएगा सैयद माउंटे माउंटगोमेरी। नेक्स्ट है, वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो स्थित है को एक अधिकृत आव्रजन चेक पोस्ट के रूप में घोषित किया गया, बताइए कहाँ पर? क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा पोर्ट ब्लेयर, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। नेक्स्ट है, शंघाई कॉरपोरेशन संगठन में कौन कौन से देश शामिल हैं, बताइए। जल्दी से पढ़िए ऑप्शंस और आंसर करिए। क्या होगा? ए होगा चीन, रूस, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान और तजाकिस्तान, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई कौन सी है? प्रकाश, खगोलीय, पारसेक या फिर इनमें से कोई नहीं। सी हो जाएगा पारसेक। नेक्स्ट है, विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम नियासिन, पायरिडॉक्सिन, साइनोकोबालामिन या राइबोफ्लेविन। क्या हो जाएगा? बी है पायरोडॉक्सिन। नेक्स्ट है, गति का नियम का प्रतिपादन किसने किया था? न्यूटन, आइंस्टीन, फेरल या फिर कॉपरनिकस। ए हो जाएगा यहाँ पे आंसर न्यूटन। नेक्स्ट है, डीटीपी का विस्तार desktop publishing, Delhi publisher, desktop per second या फिर डेवलपमेंट ऑफ पब्लिक। ए हो जाएगा डेस्कटॉप पब्लिशिंग। नेक्स्ट है, दवा व खाद्य पदार्थों के संरक्षण आदि में किस अम्ल का प्रयोग होता है? साइट्रिक अम्ल, बेंजोइक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल या फिर एसिटिक अम्ल।
बी हो जाएगा बेंजोइक अम्ल। नेक्स्ट है, मस्तिष्क किसके साथ मिलकर केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की स्थापना करता है? तंत्रिका तंत्र, मस्तिष्क, मेरुरज्जु या फिर केंद्रीय तंत्र। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा मेरुरज्जु। नेक्स्ट है, रणवर्णांगता किस प्रकार का रोग है? संक्रामक, उपार्जित, अनुवांशिक या जन्मजात? सी हो जाएगा, ये एक अनुवांशिक रोग है। नेक्स्ट है, चीनी यात्री फाहियान किस शासक के समय भारत आया था? हर्षवर्धन, महमूद गजनबी, चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर चंद्रगुप्त प्रथम। क्या होगा? सी हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय। ठीक है, तो ये थे हमारे 2019 का प्रैक्टिस सेट। होप यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हैं, कोई भी डाउट है प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।